नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बंगाल की स्पेशल ट्रेडिशनल रेसिपी चमचम। ये एक मिठाई होती है, इतनी मज़ेदार लगती है ना, ताज़े छेने से बनाई जाती है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। जितनी ये दिखने में मज़ेदार लगती है वो खाने में भी इतनी स्वादिष्ट। आप इसे कोई भी स्पेशल ओकेशन पर, फेस्टिवल पर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक लीटर दूध। तो यहाँ पर आप जो भी दूध इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं, पैकेट वाला या फिर कोई भी जो आप इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने एक लीटर लिया है। अब गैस की आंच को मैंने बढ़ाकर ही रखा है, तेज़ ही रखना है और एक बार इसे चला लेना है। अब इसमें उबाल, एक उबाल आ जाए तब तक इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध में एक उबाल आ गया है। एक बार मैंने इसे चला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ विनेगर। तो यहाँ पर विनेगर को सिरका भी कहते हैं, वाइट विनेगर जो चाइनीज़ में इस्तेमाल होता है। थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और अच्छे से मिलाते जाना है। विनेगर दूध फाड़ने का काम करता है। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा करके डाला और जो दूध है वो फट गया है, हमारा छेना अलग हो गया है और पानी अलग हो गया है। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और ये छेने को हमने एक छन्नी में इस तरह से निकाल लिया। आप चाहे तो कपड़े में भी निकाल सकते हैं और इसे हम पानी से वॉश कर लेंगे। वॉश इसलिए करना है कि जो विनेगर या फिर नींबू के रस का खट्टापन है वो निकल जाए। तो एक, एक से दो बार इसे अच्छे से वॉश कर लीजिएगा। फिर इसका हल्का पानी निकालने के बाद मैंने फिर से गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है। छेने को मैंने साइड में रख दिया है। कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक कप चीनी और इसी के साथ उसी कप से मैंने इसके अंदर डाल दिया है तीन कप पानी। तो पूरा तीन कप भरकर मैंने पानी डाल दिया है जिस कप से मैंने चीनी डाली थी। अब एक बार इसे हम चला लेंगे। चलाने के बाद इसे ढककर हम पकने देंगे। हमें ये जो चीनी है अच्छे से पानी के अंदर पकने देनी है। तो ये पक रही है, आज मैंने मध्यम कर ली है, वो पक रही है। हमने यहाँ पर ये छेने को एक बड़ी सी इस तरह से थाली में ले लिया है। अब इसको हमें अच्छे से मसलना है। इसके जो ये दाने हैं ना वो बिल्कुल भी रहने नहीं चाहिए, एकदम इसको स्मूथ बना लेना है। तो इस तरह से अच्छे से अपने हथेली, ये जो अपनी हथेली होती है ना उसकी मदद से अच्छे से इसे मसलें ताकि जो इसके दाने हैं ना बिल्कुल भी ना रहे, एकदम ये स्मूथ टेक्सचर हो जाए इसका।
तो आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से मसलती जा रही हूँ। अब इस तरह से एक से दो मिनट तक मैंने मसला है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ अरारोट। ये मैंने एक चम्मच जितना पहले डाला है। अच्छे से एक बार इस तरह से फैला लेंगे और इसे और मसलेंगे। तो आप देख सकते हैं अरारोट आपको मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाता है कोई भी ग्रोसरी शॉप पर। और आप देख सकते हैं मैं अच्छे से अपनी हथेली की मदद से इसे मसलती जा रही हूँ। तो देखिए इस तरह से मसलते जाना है। अब मैंने पहले एक चम्मच डाला था, अच्छे से मसल लिया। अब मैं एक चम्मच और अरारोट डाल रही हूँ। टोटल मैंने दो चम्मच इसके अंदर अरारोट डाला है और अच्छे से एकदम जब तक इसके जो ये दाने हैं ना छेने के अंदर वो एकदम ख़त्म नहीं हो जाते, एकदम ये स्मूथ नहीं हो जाता, तब तक आपको इसे मसलना ही है। बस जो थोड़ी सी मेहनत लगती है ना वो इसमें ही लगती है, बाकी ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। एक बार तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से स्मूथ कर लिया। अब इसको हम इस तरह से रोल करेंगे। तो देखिए इस तरह से लंबा लंबा आपको इसे करते जाना है, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे एक रोल के शेप में आपको इसे बना लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसका एक इस तरह से रोल तैयार कर लिया। अब इसमें से हम इस तरह से टुकड़े कर लेंगे। जितने आपको चमचम की साइज़ चाहिए उस हिसाब से मैंने ये कर लिए हैं। अब क्या करना है, एक हिस्से को लेना है और अपने दोनों हाथ के बीच में इसे फिर से मसलना है। और इसे देखिए इस तरह से ये सिलेंडर का शेप, सिलेंडर लाइक शेप आपको इस तरह से दे देना है। इसी तरह से हम करेंगे। चमचम की जो साइज़ है आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर सकते हैं। मैंने इस तरह से की है और आप देख सकते हैं इसी तरह से आपको शेप देना है। और जैसे ही आप ये लेते हैं तो आपको दोनों हाथ के बीच में फिर से भी मसलना है ऐसे हल्का हल्का और ये अच्छे से शेप दे देना है। तो देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं और आप देखिए इसी तरह से आपको सारे बना लेने हैं। तो यहाँ पर टोटल आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है ना मैंने सात बनाकर तैयार की है। जैसे कि मैंने आपको कहा आप चाहे तो साइज़ इसकी बड़ी छोटी रख सकते हैं, पर इसके अंदर एक फिलिंग भी आएगी मावे की, तो इतनी साइज़ ज़रूर रखिएगा। तो हमारे ये टोटल सात तैयार हो गए हैं। और हमने जो ये चाशनी बनाई थी ना, इसके लिए इस तरह से चाशनी बनाई जाती है। और देख सकते हैं चीनी अच्छे से पिघल गई है, अच्छे से ये तैयार हो गई है। ये चाशनी नहीं है पर चाशनी जैसा ही है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे हमारे ये चमचम। तो देख सकते हैं मैंने इस तरह से ये सारे डाल दिए हैं। आँच को हम रख देंगे मध्यम मध्यम आँच पर आपको इसे पकाना है। तो पहले एक बार इसे हम चला लेंगे हल्का सा और इसे ढक कर हम 12 से 15 मिनट तक पकाएंगे। और अब हम आँच को धीमी कर लेंगे और इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे 15 मिनट हो गए हैं और हमारी देखिए चमचम के अंदर अच्छे से एकदम बढ़िया से ये मिठास चली गई है, अच्छे से ये पक गई है। तो गैस को बंद कर लेंगे और हमारी ये चमचम को इस तरह से निकाल लेंगे।
तो देखिए इस तरह से निकाल लेनी है और इसे बाहर रख कर ही हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। बाहर रख कर ही ये ठंडी हो रही है जब तक हम इसके अंदर की जो फिलिंग है ना वो बना लेंगे। इसके लिए कढ़ाई में आपको डालना है एक कप खोया, जिसे फीका मावा भी कहते हैं। इसे हम दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर भूनेंगे, ध्यान रखिएगा। इसकी अगर आपको रेसिपी चाहिए तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं, मैं दे दूँगी इसका लिंक, या तो फिर आप मार्केट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो से तीन मिनट इसे भूनने के बाद धीमी आंच पर हम इसके अंदर डाल देंगे दो से तीन चम्मच जितनी पीसी हुई चीनी। चीनी आपके ऊपर है, आप कितनी लेते हैं, मैंने दो से तीन चम्मच डाली है। अब यहाँ पर मैंने केसर को दूध में भिगो के रख दिया था, ये डाल देंगे। अच्छे से इसे मिलाते जाएंगे और पकाएंगे। तो ये जो दूध है ना, मैंने करीब तीन से चार चम्मच लिया था और उसके अंदर केसर डाल के रख दिया था। दूध सूख जाए तब तक इसे हमें अच्छे से इसी तरह से पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हो गया। करीब दो मिनट तक मैंने इसे पकाया है धीमी आंच पर। और अब इसे हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसे हम फैला लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए, तभी हम इसे फिल करेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, हमारी जो ये चमचम है ना वो ठंडी हो गई है। तो इसके बीच में हम इस तरह से कट लगाएंगे। देखिए कट लग गया है। अब हमारी जो ये फीलिंग है ना मावे वाली, वो ठंडी हो गई है, जल्दी से ठंडी हो जाती है। तो बीच में हम इसे इस तरह से अच्छे से लग डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने ये डाल दी है। इस तरह से थोड़ा सा अभी दबा लेना है हमें, अच्छे से फिल कीजिएगा। तो इसी तरह से हम सारी तैयार करेंगे। देख सकते हैं अच्छे से ये कट कितनी स्पंजी है हमारी, ये बढ़िया कट लगा लेना है। बीच में ये मावे वाली स्टफिंग डाल देनी है। और यहाँ पर जो मैंने दूध में केसर डाल के मिलाया था ना मावे में, अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी चमचम के अंदर फिलिंग कर ली है। अब यहाँ पर मैंने रेड कलर की चेरीज़ ले ली है जिसे मैंने बीच से काट लिया है। और अब हम ये लगा लेंगे एकदम सेंटर में। देखने में भी काफ़ी बढ़िया लगती है और खाने में भी। अगर आपके पास ऐसी चेरीज़ नहीं है तो जो वो रेड कलर की टूटी फूटी आती है ना, वो भी आप लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ये सारी चेरीज़ सारे में लगा ली है और देखिए कितनी सुंदर लग रही है। और सच्ची में जितनी ये सुंदर लग रही है ना मिठाई, उतनी ये खाने में भी बहुत ही मज़ेदार है। एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये आप तुरंत भी खा सकते हैं या ठंडी कर कर फ्रिज में रख कर ठंडी करके खाएंगे ना तो भी आपको मज़ा आ जाएगा। देखिए चेरी तो मैंने लगा ली। अब यहाँ पर मैंने डेसिकेटेड कोकोनट ले लिया, यानी कि नारियल का बुरादा। ये चमचम का जो बाहर वाला पार्ट है ना उसमें हम हल्का हल्का इस तरह से लगा लेंगे। इसी तरह से हम सारी में लगा लेंगे। तो ये बंगाल की बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी है, इतनी मज़ेदार लगती है ना। लीजिए तैयार है, बहुत ही टेस्टी लगती है। अभी फेस्टिवल्स आ रहे हैं उसमें बनाएं या कोई भी स्पेशल ओकेशन पर बहुत मज़ा आ जाएगा। तो इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.